जय श्री कृष्णा दोस्तों, आपका हमारे YouTube channel Anshuman ki rasoi में स्वागत है। और चैनल पर अगर आप नए हैं तो प्लीज़ वीडियो को लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा। और मेरे इस वीडियो का आप फुल एंड तक वॉच करिएगा। तो आज हम बनाए हैं बैंगन की बहुत ही टेस्टी मसालेदार सब्ज़ी। और ये सब्ज़ी हमारी बहुत ही अच्छी बन के तैयार हुई है। तो चलिए इसे हम बनाते हैं। तो baigan ki sabji बनाने के लिए हम चार बड़े बड़े बैंगन ले लिए हैं और इसे हम अच्छे से धो लिए हैं और इसे इस तरीके से हम कट कर लेंगे। और बैंगन को आपको पानी में ही काटना है, क्योंकि पानी से बाहर अगर बैंगन कटेंगे तो काले हो जाते हैं और पानी में भी बैंगन के जो बीज रहते हैं वो काले हो जाते हैं। तो कुछ इस तरीके से आप बैंगन को थोड़ा मोटा मोटा चौकोर में कट कर लीजिए। और उसमें डालने के लिए हम चार पांच आलू लिए हैं। आलू को भी हम मोटा मोटा कट कर लिए हैं। इसे भी हम पानी में धो करके छोड़ दिए। थोड़ा सा पानी भी इसमें है, नहीं तो आलू भी हमारी काली हो जाती है। तो आलू बैंगन को दोनों को हम काट के अच्छे से धो करके रख लिए हैं। थोड़ा थोड़ा पानी दोनों में है। बैंगन को आप पूरी तरह पानी में ही रखें। और अब हम गैस पर रखेंगे कढ़ाई। तो कढ़ाई हमारी अच्छे से गर्म हो गई है। और इसके बाद हम उसमें डालने के लिए सरसों का तेल और मसालों की तैयारी कर लिए हैं। तो हमारी अब ये कढ़ाई गर्म हो गई है। इसमें हम डालेंगे दो बड़े चम्मच सरसों का तेल। और जब तक हमारा तेल गर्म हो रहा है तब तक हम लहसुन को खलबट्टे में बारीक से कूट लेते हैं। और तेल भी अच्छे से गर्म हो गया है। इसमें हम डाल दिए हैं आधा चम्मच पंचफोड़न और दो पिंच हींग डाल दिए हैं। baigan ki sabji में हींग ज़रूर आप डालें। और ये आधा चम्मच जीरा है। तो जीरा और पंचफोड़न जब हमारा अच्छे से लाल हो जाए तो उसमें हम बारीक कुटे हुए लहसुन को और जो दो हरे मिर्च हैं उसे भी हम काट करके इसी में गोल्डन ब्राउन होने तक अच्छे से पका लेते हैं। हमें इसे बहुत ज़्यादा नहीं पकाना है, बस थोड़ा सा सुनहरा कलर आ जाए इसमें। और अब इसके बाद हम बैंगन को पानी में डाल करके जो रखे हैं उसको हम डाल के इसमें हम पका लेते हैं। तो उसे हम तेल में डाल करके अच्छे से इसे हम चला देते हैं ताकि तेल और लहसुन जो इसमें पकाएं सब चारों तरफ अच्छे से मिल जाए।
और अब हम आलू लेते हैं तो बैंगन में आलू की मात्रा को थोड़ा बढ़ा करके ही डालना है, क्योंकि पकने के बाद आपके बैंगन सारे जो है वो गल जाएँगे। तो सिर्फ़ बैंगन का स्वाद रहेगा, बाकी आपकी सब्ज़ी में आलू ही बचते हैं। तो आलू को अब हम ऊपर से डाल करके चला देते हैं। और इसमें टेस्ट के लिए आपको हरे मटर और टमाटर को भी डाल देना है। तो इन सबको डाल करके हम इस तरीके से ढक देंगे ताकि बैंगन हमारा अच्छे से पक जाए और आलू भी भाप से थोड़ा पक जाए। और ये दो मिनट के बाद हम इसे ओपन करते हैं और अब इसमें हम डालेंगे मसाले। तो इसे हम चला करके छोड़ देते हैं। और ये देखिए हरे मटर के दाने भी हम अलग रख लिए हैं। तो मटर को ऊपर से हम डाल देते हैं। आलू में दो चार मटर के दाने चले गए थे।
तो मटर से हमारी सब्ज़ी का टेस्ट भी और ज़्यादा बढ़ जाता है, इसलिए हम मटर को डाल दिए हैं इसमें ऊपर से।
तो इन सबको हम डाल के अच्छे से चला देते हैं और चला करके इसे हम ढक दिए हैं धीमी आंच पे। और इसके बाद हम मसाला रेडी करते हैं। तो ये एक चम्मच हमारा मिश्रण गरम मसाला है। इससे स्वाद बहुत ही अच्छा हमारी सब्ज़ी में आता है। और इसमें हम एक मीडियम साइज़ के चम्मच से धनिया पाउडर और आधा चम्मच हल्दी पाउडर डाल करके हम रख लिए हैं। और अब एक कप पानी से हम इसमें पानी डालेंगे तो अब इसका हम घोल बना लेते हैं। घोल बना करके अगर आप इसे कढ़ाई में पकाते हैं तो मसाला बहुत अच्छे से पक जाता है। तो इसे हम चला करके अच्छे से घोल बनाते हैं। आपको अगर लहसुन नहीं पसंद है तो आप बिना लहसुन प्याज के भी इस तरीके से सब्ज़ी बना सकते हैं। लेकिन हम खुशबू के लिए इसमें थोड़ी सी लहसुन डाल दिए हैं, प्याज नहीं डाले हैं। और अब हम प्लेट को ओपन करते हैं। और आलू और बैंगन को थोड़ा एक साइड में करके कढ़ाई की तली में हम मसाले को नीचे कर दिए हैं और ऊपर से हम आलू और बैंगन से ढक देते हैं। और इस तरीके से हम करके इसे ढक देंगे कम से कम दो से तीन मिनट के लिए। और ये ऊपर से हम थोड़ा सा टमाटर एक है, टमाटर को डाल दिए हैं, इससे हमारा टेस्ट और भी अच्छा आता है। तो टमाटर को भी डाल के हम इसे ढक दिए हैं और हमारा मसाला भी अच्छे से नीचे पक गया है। और अब इसे हम चला लेते हैं पलटे से। तो मसाले को हमें बराबर इस तरीके से चला लेना है ताकि आलू बैंगन में हमारे मसाले चारों तरफ़ से अच्छे से लपेट ले। और कुछ तेल भी देखिए छोड़ने लगे हैं जब हमारा मसाला पक जाएगा तो तेल भी छोड़ देगा। हम रोज़ खाने वाली डेली की सिंपल सब्ज़ी आपको दिखा रहे हैं, इसमें बहुत ज़्यादा तेल और मसाले का प्रयोग नहीं किए हैं।
अब हम आलू को पकने के लिए हम छोटे ग्लास से एक ग्लास पानी डालेंगे ताकि हमारे आलू पक जाए, क्योंकि हम थोड़ा आलू को मोटा मोटा कट किए हैं। तो मोटा इसलिए कट किए हैं कि पकने के बाद हमारी सब्ज़ी में आलू का लुक बहुत ही अच्छा आएगा। तो अब हम इसको डाल करके चला देते हैं और इसके ऊपर से हम स्वादानुसार नमक डालेंगे। तो हम इतने आलू में एक चम्मच नमक ऐड किए हैं और नमक डालकर भी हम इसको चला देते हैं। और अब चला करके हम इसे दो से तीन मिनट के लिए ढक करके छोड़ देंगे। अब इसे आपको बीच बीच में चेक करना है जब तक कि आपकी सब्ज़ी पक न जाए। तो अब हम प्लेट से ढक करके दो मिनट के लिए, तीन मिनट के छोड़ देते हैं, पर हमें गैस को बहुत हाई फ्लेम पर नहीं रखना है ताकि हमारे आलू अच्छे से इतने ही पानी में पक जाए। और दो तीन मिनट के बाद एक बार हम फिर से प्लेट को ओपन करेंगे और इसे हम चला लेते हैं। तो सब्ज़ी हमारी अच्छे से पक रही है। तो अक्सर हम लोग गाँव में हरे बैंगन या पर्पल वाले बैंगन का ही सब्ज़ी बनाते हैं। और ये सफ़ेद बैंगन की सब्ज़ी भी बहुत ही अच्छी बनती है। इसकी कलौंजी और इस तरह से सूखी सब्ज़ी आप बनाइए तो बहुत ही टेस्टी ये सब्ज़ी बन के तैयार होती है। तो आज हम आपको सफ़ेद वाले बैंगन की सब्ज़ी की रेसिपी दिखा रहे हैं। ये देखिए, पानी तो सब इसमें से सोख गया है, लेकिन अभी आलू हमारा अच्छे से नहीं पका है तो दो मिनट के लिए हम फिर से इसे ढक देंगे। तो इतने में हमारी सब्ज़ी बहुत ही अच्छी बन के तैयार हो जाएगी। और ये देखिए, दो मिनट के बाद हम फिर से ओपन करके इसे चलाते हैं। तो आपको बीच बीच में इसी तरह से ओपन करके देख लेना है और जब आपकी सब्ज़ी अच्छे से पक जाए तो बाहर निकाल लेना है। तो देखिए, हमारी सब्ज़ी अच्छे से पक गई है। अभी एक किसी प्लेट या कटोरा जो भी आपके पास हो उसमें आप इसे अलग बाहर निकाल लीजिए। और बहुत ही खुशबूदार बिना प्याज के हमारी ये baigan ki sabji बनके तैयार हुई है। तो अभी इस तरीके से baigan ki sabji बनाइए। और इसमें लुक के लिए देखिए हम ऊपर से हरे धनिया को डाल दिए हैं। इससे खुशबू और भी अच्छी आती है। और सर्दियों का मौसम हम लोग ऐसे ही ऊपर से धनिया को डाल देते हैं तो देखने में भी अच्छा लगता है और स्वाद और भी अच्छा हो जाता है, क्योंकि धनिया की खुशबू बहुत ही अच्छी होती है। तो इस तरीके से आप baigan ki sabji बनाइए, इसे दाल चावल रोटी के साथ खाएंगे तो बहुत ही टेस्टी ये सब्ज़ी हमारी बनके तैयार हुई है। तो आप भी अपने परिवार में इसी तरीके से आलू baigan ki sabji बनाएं और अपने परिवार वालों को खिलाएं। और ये रेसिपी।